दूख्या बगत छिरी सत्पाल जी के साथ मेंदिप उरदाम पे पहुंच जाती है उस दूख्या में संकट होता है पहुत ही जोर से बेस्ती आती है गुरू सिरी सत्पाल जी उनके सारे भोग लगवा देते हैं अर्जी लगवा देते हैं लेकिन वो संकट जाने का नाम नहीं लेते भगत जी को ललकार देता है तो वो दुखिया हार के भावन के बाहर बैठ जाती है और बाबा को अपना दुखड़ा सुनाती है बाबा पेशी खुल के यारी लाग संकट भूत अनाडी बाबा पेशी खुल के यारी लाग संकट भूत अनाडी बाबा ने पैंदेर्या से ललकार हो बाबा ओ बाबा, ओ बाबा, आओ नैं एक बार ओ बाबा, ओ बाबा, आओ नैं एक बार मन्य बाबा यो आँके दिखा रहा, काल नैं यो सिर्फ पठा रहा मन्य बाबा यो आँके दिखा रहा, काल नैं यो सिर्फ पठा रहा मेरी कुण्या पार्वसारी सर्ते रख न्यारी न्यारी मरणिन ओर्यसे यो त्यार, ओ बाबा, ओ बाबा, ओ बाबा, आओ नैं एक बार ओ बाबा, ओ बाबा, ओ नैं एक बार पालपकडि मेरी नाडिन जट्टिक मैं तू बिल्कुल सोधी कोरी मैं नाचालन दुगी होरी ओ बाबा, ओरी जूला चार, ओ बाबा, ओ बाबा, ओ बाबा, ओ बाबा, आओ नैं एक बार ओ बाबा, ओ बाबा, ओ नैं एक बार तेरे बाबने पे आने पड़ी हो आवन मैं कदे की खड़ी हो तेरे भवन पैयाने पड़ी हो, आवन मैं कदे की खड़ी हो तेरी आस गड़ी से बारी मैं तो जोडी करके आरी मन से तेरे पई अतिवार ओ बापा, ओ बापा, आवन एक बार ओ बापा, आवन एक बारी सते पाले गुरू तने दिले ते बुलावे सते पाले गुरू तने दिले ते बुलावे सते पाले गुरू तने दिले ते बुलावे सते पाले गुरू तने दिले ते पुलावे सते पाले कुरू तने दिले ते बुलावे सते बापा, अतिवार। बापा कि तो जब कुछ दे रहा आने कि बारे हो बापा